हेलो एवरीवन, बेटा हम चैप्टर नंबर 1 में बीएससी में अभी तक हमने क्या कर लिया है। सबसे पहले मैंने बिजनेस का मीनिंग, फिर उसके बाद इकोनॉमिक एक्टिविटी, फिर non economic activity, economic activity की तीन type, business, profession and employment, ये सब हमने कंप्लीट कर लिया है। आज जो मुझे आपको समझाना है, सबसे पहले आज मुझे बिज़नेस के फीचर्स और फिर बिज़नेस के ऑब्जेक्टिव। तो सबसे पहले जो मुझे आपके साथ डिस्कस करना है वो क्या है, बिज़नेस के फीचर्स क्या हैं, और फिर हम बिज़नेस के ऑब्जेक्टिव करेंगे। दोनों में बहुत फ़र्क है, एक बात तो पहले ये याद रखो। सबसे पहले बिज़नेस के फीचर्स समझते हैं कि बिज़नेस के फीचर्स कौन कौन से हैं। What are the features of the business. तो बेटा जो भी फीचर्स ऑफ बिजनेस है वो ऐसी बात है कि आपको ऑलमोस्ट काफ़ी कुछ पता है जो हमने बिजनेस का मीनिंग और हमने ये डिसाइड करा था कि इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी किसे कहते हैं। तो बिजनेस के फीचर्स क्या है, आप खुद इस बात से एग्री करोगे। क्या बिजनेस एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है या नहीं? जब आप बिजनेस करोगे, क्या बिजनेस करने का बेसिक ऑब्जेक्टिव ही पैसा कमाना होता है या नहीं? To earn profit. क्या बिजनेस करने का मेन पर्पस ही होता है कि आप अपने लाइवलीहुड को सर्वाइव कर सको? तो बिजनेस करने का मेन ऑब्जेक्टिव ही क्या है कि आप क्या कमा सको, पैसे कमा सको, आप क्या कमा सको, प्रॉफिट अर्न कर सको। तो बेटा दो बात, मतलब ऐसे ऐसे कॉमन पॉइंट्स हैं जो आपको ऑलरेडी पता है। Business is an economic activity. Business का बेसिक पर्पस ही क्या होता है, टू अर्न लाइवलीहुड, जिससे कि आप पैसे कमा सको, जिससे कि आपकी ज़िंदगी चल सके। और एक पॉइंट अलग से और बना दिया इन्होंने, दो पॉइंट बना दिए। बिजनेस का एक ऑब्जेक्टिव क्या भी है, टू अर्न प्रॉफिट। कोई भी बंदा बिजनेस क्यों कर रहा है, अंबानी जी बिजनेस क्यों कर रहे हैं, जिससे कि वो क्या कमा सके, प्रॉफिट। कोई भी बिजनेसमैन शॉप खोल के क्यों बैठा है, जिससे कि वो चीज़ों को कम रेट पे ख़रीदे और ज़्यादा रेट पे बेचे। तो ये तो नॉर्मल फीचर है कि भाई बिजनेस एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, बिजनेस का मेन ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना है। भैया और कौन कौन से फीचर्स है बिजनेस में? बेटा आपको मैंने एक दो बात पूछता हूँ आपसे। बेटा अगर आप OLX पे कितनी बार एक आधी चीज़ सेल कर देते हो, घर पे आपके सेकंड हैंड चेयर थी, आपने OLX पे चेयर बेच दी एक बार, बस खाली महीने में एक बार एक चेयर बेच दी। अगर आप कोई ट्रांजैक्शन एक बार कर रहे हो खाली महीने में या साल में, मैं कह दूँ आप बिज़नेस कर रहे हो, क्या मैं आप ये कह दूँ कि आप बिज़नेस कर रहे हो? अगर आप कोई ट्रांजैक्शन साल में एक बार करते हो, जैसे OLX पे कोई भी गुड्स, सेकंड हैंड गुड्स आपके घर पे पड़ा था और वो आपने बेच दिया, क्या आपको लगता है ये बिज़नेस के डेफिनेशन में आ जाएगा? Whether it is an business. अगर आप कोई ट्रांजैक्शन साल में एक आधी बार कर रहे हो, महीने में एक आधी बार कर रहे हो, कि पुराना जो भी आपके घर पे सेकंड हैंड थिंग्स है उसे OLX पे बेच रहे हो, तो वो भाई वो बिज़नेस नहीं है। इसीलिए एक पॉइंट हम पढ़ेंगे, बिज़नेस हमेशा रेगुलर नेचर में होता है, डेली बेसिस पे।
बिजनेस ट्रांजैक्शन हमेशा कैसे होंगी? डेली बेसिस पे होंगी। जो बिजनेसमैन है वो डेली गुड्स परचेज करेगा, डेली सेल करेगा या प्रोड्यूस करेगा। तो तीन बातें अभी मैंने आपको क्या बताई कि बिजनेस एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, बिजनेस का मेन ऑब्जेक्टिव है पैसे कमाना। बिजनेस आप क्यों करते हो? प्रॉफिट कमाने के लिए करते हो। अगर आप कोई ट्रांजैक्शन एक आधी बार कर रहे हो, डेली बेसिस पे नहीं कर रहे, तो वो बिजनेस नहीं है। जो चीज़ें आप रेगुलर बेसिस पे करोगे वही क्या बनेगा? बिजनेस बनेगा। तो पहले तो ये तीन बातें याद रखो, इकोनॉमिक एक्टिविटी है, प्रॉफिट कमाने के लिए की जाती है और डेली बेसिस पे रेगुलर नेचर की होती है। एक और बात, हर एक चीज़ बंदा जो बिजनेस में करता है वो भी तो पॉइंट बन जाएगा। आप बिजनेस में क्या करते हो? गुड्स को परचेज और सेल, या जिसे हम क्या कह सकते हैं एक्सचेंज। बिजनेस का मेन ऑब्जेक्टिव क्या ही है? जो एक बंदा ट्रेडर है उसका मेन काम क्या है? गुड्स को खरीदना और बेचना, तभी तो आप प्रॉफिट कमाओगे। तो बिजनेस का एक कॉमन पॉइंट क्या है कि आप हर कोई बिजनेसमैन गुड्स को परचेज भी कर रहा है, सेल भी कर रहा है। आपको पता होना चाहिए अलग अलग लोग होते हैं। एक ट्रेडर, ट्रेडर का काम ही क्या होता है? परचेज करके सेल कर देना। और एक होता है बेटा फैक्ट्री, मतलब जो फैक्ट्री ओनर है, जो मैन्युफैक्चरर है, वो परचेज और सेल के साथ गुड्स को क्या भी करेगा? प्रोड्यूस। तो ये अलग अलग पॉइंट दे रखे हैं कि बिजनेस में आप गुड्स को प्रोड्यूस और प्रोक्योरमेंट भी करोगे। तो बेटा बिजनेस में नॉर्मल सी बात है, हर एक बिजनेस का काम क्या है? गुड्स को परचेज करके सेल कर देना हर एक बिजनेस में। या आप गुड्स को क्या भी करोगे वहाँ पे प्रोड्यूस और प्रोक्योरमेंट, वहाँ पे आप गुड्स बनाओगे, प्रोक्योरमेंट उसका खुद करोगे। एक और बात, क्या आपको लगता है कि बिजनेस में प्रॉफिट होना कंपलसरी है या बिजनेस में रिस्क भी होता है कि प्रॉफिट हो भी नहीं सकता, मे भी प्रॉफिट हो और मे भी प्रॉफिट ना हो? क्या बिजनेस में रिस्क है? क्या बिजनेस बिल्कुल अनसर्टन है, पता नहीं कब क्या हो जाए? आपको क्या लगता है, क्या बिजनेस में रिस्क है या नहीं? बिजनेस बिल्कुल अनसर्टन नहीं है, कुछ भी नहीं पता, कुछ आइडिया ही नहीं है कल को क्या होगा क्या नहीं होगा, बिल्कुल सारी चीज़ें अनसर्टन है। बिल्कुल आपने कहा yes, business is an uncertain, business risky है। पता नहीं बेटा मोदी जी कभी रात को, आज रात को आए और कहने लगे कि मेरे भाइयों और बहनों आज रात 12 बजे से 1000 रुपये की कर, अब तो 1000 है नहीं, अब तो 2000 है, 500 2000 का नोट लीगल टेंडर नहीं रहेगा, जीएसटी इंट्रोड्यूस कर देते हैं। बिजनेस बहुत ज़्यादा रिस्की है, बिल्कुल अनसर्टन है, कुछ नहीं पता कब क्या हो जाए। ये तो खाली बिजनेसमैन को पता है वो कितनी मुश्किल से बिजनेस चला रहा है। तो बेटा ये सारी बातें लिखी हुई होगी, शॉर्ट में रिवाइज करें। किसी बिजनेसमैन के बारे में प्रैक्टिकली सोच लो, क्या बिजनेस पैसा कमाने के लिए होता है? हाँ भैया इकोनॉमिक एक्टिविटी है। प्रॉफिट कमाने के लिए तो एक प्रॉफिट वाला पॉइंट लिखेंगे।
Business regular nature में होता है, डेली बेसिस पे। एक आधी बार कोई चीज़ खरीद या बेच रहे हो तो अपने आप को बिजनेसमैन ना समझ लेना कि मैंने एक आधी चीज़ OLX पे बेच दी तो मैं बहुत बड़ा बिजनेसमैन हूँ, ऐसा नहीं है। हर एक बिजनेस में जो ट्रेडर है वो गुड्स को परचेज और सेल करेगा, जो मैन्युफैक्चरर है वो गुड्स को क्या करेगा, प्रोड्यूस और प्रोक्योर। और इसमें क्या होना तो नॉर्मल सी बात है, रिस्क। देखो हम इसे लिखेंगे और समझ भी लेंगे दोबारा से लिखने के साथ साथ। एक बार खाली हेडिंग बता दे कि हमने हेडिंग समझ ली या नहीं, क्या हेडिंग याद होगी या नहीं आपको, कि बिजनेस के करैक्टरिस्टिक्स क्या है, Nature क्या है। इकोनॉमिक एक्टिविटी है, हर एक बिजनेस में आप या तो कोई गुड्स प्रोड्यूस करोगे या प्रोक्योर करोगे। यह मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर गुड्स को प्रोड्यूस करता है, और जो सेलर है, जो ट्रेडर है, एक होता है मैन्युफैक्चरर जो गुड्स बना रहा है, बड़े बड़े जो फैक्ट्री वाले हैं, और ट्रेडर जिसका काम क्या है, खरीद के बेच देना, उसे कहते हैं सेल और exchange of goods and services for satisfaction of human wants. ये भी मैंने बता दिया कि आप रेगुलर बेसिस पे ही बिजनेस करोगे। अगर आप एक आधी ट्रांजैक्शन कर रहे हो तो वो बिजनेस नहीं है। बिजनेस का मेन ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना है, वो इससे लिंक करोगे। और बिजनेस बिल्कुल क्या है, अनसर्टेनिटी, बिल्कुल अनसर्टन है, बहुत ज़्यादा रिस्क है। तो जल्दी से इसे लिखते हैं। एक बात और पूछ लो लिखवाने से पहले, काफ़ी बातें तो हेडिंग्स तो आपको यहीं से याद हो जाएंगी जब मैं समझा रहा हूँ। एक बात बस आपसे और पूछ लूँ, वो क्या है कि बेटा अगर आप कोई गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हो अपनी सेल्फ कंजम्पशन के लिए, आप कोई गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हो सेल्फ कंजम्पशन के लिए, जैसे एक फार्मर है, उसने वीट कल्टीवेट करी अपने खुद के लिए, फार्मर ने वीट का कल्टीवेशन करा खुद के लिए, तो क्या वो बिजनेस है? क्या अगर आप अपनी वांट को सेटिस्फाई करने के लिए कुछ करोगे, अपने नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए कुछ करोगे, आपको क्या लगता है क्या वो बिजनेस है? वो चीज़ कभी बिजनेस नहीं है। That will not be a business at all. मेरे पे वही आंसर आया नो। तो अब जल्दी से लिखते हैं इसके बारे में। तो एक एक करके पॉइंट लिखना शुरू करो बेटा। हेडिंग लिखो, करैक्टरिस्टिक्स या Nature of business, characteristics या Nature of business, ये हेडिंग है आपकी, जिसमें एक एक करके हेडिंग लिखेंगे। फर्स्ट हेडिंग लिखो, an economic activity, an economic activity. थोड़े से तेज तेज लिखना। हेडिंग लिख लिया, एन इकोनॉमिक एक्टिविटी, इसमें लिखो business is considered as economic activity, business is considered as economic activity As it is undertaken with the objective, as it is undertaken with the objective or aim of earning money, as it is undertaken with the objective or aim of earning money and livelihood. ये आप पैसा कमाने के लिए करते हो काम, बिजनेस, बस इतना लिख लो बहुत है कि ये काम आप पैसा कमाने के लिए करते हो। सेकंड हेडिंग, प्रोडक्शन और procurement of goods and services. Production और procurement of goods and services. Every business enterprise either produce or procures goods or services, or procure goods or services from producer. Every business enterprise either produces or procures goods or services from producer. हर कोई बिजनेस एंटरप्राइज या तो गुड्स प्रोड्यूस कर रहा है या प्रोक्योर करता है किसी भी प्रोड्यूसर से। जो गुड्स बनाता है बेटा हम उसे प्रोड्यूसर कहते हैं। ये बस पढ़ लेते हैं, लिखने की जरूरत नहीं। गुड्स अलग अलग फॉर्म के हो सकता है, कंज्यूमर, इंडस्ट्रियल गुड्स, कुछ भी हो सकता है। सेकंड मतलब थर्ड पॉइंट, सेल्स और exchange of goods and services, sale और exchange of goods and services for satisfaction of human wants. Sale और exchange of goods and services for satisfaction of human wants. आप कोई भी बिजनेस इसीलिए करते हो जिससे कि आप गुड्स सेल कर सको या एक्सचेंज, जिससे कि ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फेक्शन मिले। जल्दी से लिखो इसमें, business involves sale और exchange of goods और services. Business involves sale और exchange of goods and services. अगर आप कोई खुद के लिए गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हो तो वो बिजनेस नहीं है, जैसे मैंने फार्मर वाला एग्जांपल दिया था। The production of goods और services, the production of goods and services for self consumption, Consumption is not a business. The production of goods or services for self consumption is not a business. बस मैंने इतना लिखवा दिया, बस आगे रीड कर लेते हैं। अगर फार्मर अपने यहाँ खुद क्रॉप कल्टीवेट करता है या अपनी फैमिली के लिए तो वो बिजनेस नहीं है, लेकिन वही क्रॉप सेल के लिए करेगा तो वो बिजनेस है। तो सिंपल सी बात है, ये हमने समझ लिया। नेक्स्ट बेटा, मैं लिखवा इसलिए रहा हूँ नोट्स को जिससे कि चीज़ें आप याद कर लो, समझी लिखी उसी समय चीज़ें याद हो जाती हैं और ऐसा ही लगता है जैसे आप बैच में पढ़ रहे हो, ये लगता ही नहीं है कि आप क्लासेस ऑनलाइन ले रहे हो। Next, dealing in goods और services on regular basis. Dealing in goods और सर्विसेज ऑन रेगुलर बेसिस, इसमें लिखो another important feature of business, another important feature of business is that, another important feature of business is that it must sell or exchange goods or services, it must sell or exchange goods or services on a regular basis. It must sell or exchange goods or services on a regular basis. Buying or selling goods or services, buying or selling goods or services once or twice is not business. एक दो बार खरीदना बिजनेस नहीं है। Buying or selling goods or services once or twice is not business. इसमें एग्जाम्पल दे रखा है, मैंने दे दिया था, इन्होंने दे रखा है अगर आप एक घर को एक आधी बार बेच या खरीद रहे हो तो बिजनेस नहीं है, ठीक है। ये तो सबसे बड़े पॉइंट है प्रॉफिट अर्निंग। किसी भी बिजनेस का मेन काम क्या है? पैसा कमाना। हर कोई बंदा क्यों बिजनेस करता है, क्यों मेहनत करता है? प्रॉफिट कमाने के चक्कर में। The main purpose of business is earning profit. The main purpose of business is earning profit. If the profit motive is missing in a transaction, if the profit motive is missing in a transaction, then it cannot be considered as business transaction. Then it cannot be considered as business transaction. हम उसे business transaction नहीं कह सकते। जैसे कि अगर आप चैरिटी वगैरह दे रहे हो तो वो बिजनेस नहीं है। और लास्ट पॉइंट फीचर्स का वो क्या है? अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न या रिस्क। बिजनेस में रिटर्न होगा ही होगा, वो बिल्कुल अनसर्टन है, किसी को नहीं पता। रिस्क है बिजनेस में बेटा, जितना रिस्क है इसीलिए तो उतना ज़्यादा प्रॉफिट होता है। अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न या रिस्क, जल्दी से लिखो। Another important feature of business, Another important feature of business is the presence of risk, is the presence of risk factor, is the presence of risk factor in the transaction. बहुत रिस्क है, पता नहीं कब क्या हो जाए। There is always a possibility of loss, there is always a possibility of loss. हमेशा लॉस के चांसेस रहेंगे ही रहेंगे। बेटा मैंने फिफ्थ में बस आपको ये बिना एग्जाम्पल तक ही लिखना था, फिफ्थ को बिना एग्जाम्पल तक ही लिखना था। और यहाँ पे अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न में हमेशा लॉस के चांसेस हैं, कभी भी लॉस हो सकता है। क्यों हो सकता है? उसका रीज़न ये है कि मार्केट कंडीशन चेंज होती रहती है, कंज्यूमर का टेस्ट एंड प्रेफरेंस चेंज होता रहता है। कभी कंज्यूमर को कुछ चाहिए, कभी कुछ चाहिए। टेस्ट एंड प्रेफरेंस बड़ी चेंज जल्दी चेंज हो जाता है ना कंज्यूमर का, तो उसकी वजह से बिजनेस बिल्कुल अनसर्टन है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने पूरे के पूरे फीचर्स कंप्लीट कर लिए हैं। नेक्स्ट कंसेप्ट हमारा क्या है, फीचर्स कंप्लीट करने के बाद ऑब्जेक्टिव्स। तो बेटा 2 मिनट इसे रिवाइज कर लो एक बार, फिर हम ऑब्जेक्टिव्स करते हैं। ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेसेस, बेटा अभी हमने कंप्लीट किया कि बिजनेसेस के फीचर्स क्या होते हैं। फीचर तो उसके करैक्टरिस्टिक्स बताता है कि उसमें कुछ पॉजिटिव पॉइंट भी है और नेगेटिव पॉइंट भी है। ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या है कि आप बिजनेस क्यों कर रहे हो, एक बंदा इतनी एफर्ट्स क्यों लगा रहा है, इतना टाइम क्यों दे रहा है बिजनेस को, गुड्स को परचेज करना, सेल करना क्यों करता है वो, इतनी सरदर्दी क्यों ले रहा है बिजनेस करने की, क्यों इतना टाइम अपने एफर्ट्स डिवोट कर रहा है। तो पहले ध्यान से बात सुनना बेटा। ऑब्जेक्टिव 3 तरह के होते हैं। एक होता है इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव। इकोनॉमिक का मतलब मैं ये बताऊंगा ऑर्गेनाइजेशन, खुद बिजनेसमैन के ऑब्जेक्टिव। एक होते हैं सोशल ऑब्जेक्टिव, जो आपकी ड्यूटी टूवर्ड सोसाइटी है। और एक होते हैं पर्सनल ऑब्जेक्टिव, जो आपके यहाँ एम्प्लॉय काम करेंगे, जो आपके यहाँ एम्प्लॉय काम करेंगे उनके भी कुछ डिज़ायर होते हैं, उनकी भी कुछ इच्छाएं होती हैं मन में, कुछ ऑब्जेक्टिव उनके भी होते हैं, जिसे कहते हैं पर्सनल ऑब्जेक्टिव। तो 3 ऑब्जेक्टिव्स हमें पढ़ने हैं बिजनेसेस के, 3 ऑब्जेक्टिव हैं। एक तो खुद जो ओनर है, जैसे अंबानी जी है, उनका क्या डिज़ायर होगा अपने बिजनेस से। एक सोसाइटी के लिए उन्हें क्या करना चाहिए, कुछ सोशल ऑब्जेक्टिव भी होते हैं। और एक जो आपके यहाँ एम्प्लॉय काम करेंगे उनके भी कुछ ऑब्जेक्टिव होते हैं। बेटा जो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव है या जो इसे हम ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव भी कह सकते हैं, ये तो बहुत आसान है। इवन कोई भी खुद भी आइडिया लगा सकता है। अगर कोई भी बंदा नया बिजनेस स्टार्ट करे अपना, तो उसे क्या चाहिए अपने बिजनेस से।
नॉर्मल सी बात है, मतलब मैं कह रहा हूँ मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं, आप तब भी आइडिया लगा सकते हो कि हर एक बंदा जब नया नया बिजनेस स्टार्ट करता है प्रैक्टिकली तो उसकी क्या एक्सपेक्टेशन है अपने बिजनेस से। मेरा मानना है सबसे पहले एक्सपेक्टेशन तो उसकी ये होती है सर्वाइवल। जब आप नया नया बिजनेस स्टार्ट करते हो तो बस आप ये चाहते हो कि मेरा जितने का खर्चा हो रहा है, मेरे जितने का खर्चा हो रहा है बस उतने की क्या हो जाए, उतने की कमाई हो जाए। फॉर एग्जांपल मेरे एक महीने का 1 लाख का खर्चा है तो मैं बस यही चाहूँगा यार मेरी कमाई बस 1 लाख रुपये हो जाए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। शुरू शुरू में तो बिजनेसमैन यही चाहता है नया नया बिजनेस है यार, किसी तरीके से मेरी जो कॉस्ट है, जितना मेरा खर्चा है उतना रिवेन्यू हो जाए शुरू शुरू में। उसके बाद आप क्या चाहते हो? उसके बाद आप चाहते हो कि आपका क्या हो, प्रॉफिट। अब आप चाहते हो कि आपका जो रिवेन्यू है, जो कमाई है वो ज़्यादा हो, किससे ज़्यादा हो, कॉस्ट से। अगर आपका 1 लाख रुपए खर्चा हो रहा है तो आप ये चाहोगे कि अब मेरा रिवेन्यू 1 लाख से ज़्यादा होना चाहिए, कम से कम 1.5 लाख तो कमाऊँ मैं, जिससे कि 50,000 का प्रॉफिट हो। बंदा खुश हो जाता है लाइफ में फिर। बेटा ये ह्यूमन बिहेवियर है। पहले हर एक बंदा कहता है यार किसी तरीके से बस खर्चे निकले यार बिजनेस के, फिर वो कहता है यार बस प्रॉफिट होना शुरू हो जाए। 2-3 साल वो प्रॉफिट कमाएगा, फिर वो पता क्या चाहता है, वो चाहता है कि भाई मेरे बिजनेस की अब क्या होनी चाहिए, ग्रोथ, मेरी अलग अलग जगह ब्रांचेज हों, मेरे ही जो सेल्स है वो पहले से बढ़े, मेरी जो प्रोडक्शन है वो पहले से बढ़े, मेरे यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉय काम करें। जब आप ये सोच रहे हो तो मतलब आप किसके बारे में सोच रहे हो, आप ग्रोथ के बारे में सोच रहे हो। तो नॉर्मल सी बात है, हर एक बिजनेसमैन को अपने बिजनेस से 3 चीज़ें चाहिए, survival, profit and growth. Survival, profit and growth. तो जल्दी से एक बार इसे गो थ्रू कर लेते हैं, ये लिखा है या नहीं। देखो हमने बिजनेस ऑब्जेक्टिव को 3 पार्ट्स में डिवाइड करा है। यहाँ पे जो बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स हैं वो बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स को कितने पार्ट्स में डिवाइड करा, 3, इकोनॉमिक, सोशल एंड इंडिविजुअल या ह्यूमन। इकोनॉमिक का मतलब क्या था पहले ये समझना। इकोनॉमिक का मतलब होता है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है, भाई बंदा बिजनेस इसी के लिए कर रहा है, बाकी कुछ हो या ना हो। जिसमें क्या आएगा, survival, profit and growth. Basic purpose क्या होता है, सर्वाइवल। वो कब होगा, जब आप इतना खर्चा, आपकी कॉस्ट कवर हो पाए, आप इतना पैसा कमा रहे हो। मैंने क्या बताया था इन शॉर्ट, TR किसके इक्वल हो जाए, जो रिवेन्यू है वो कॉस्ट के इक्वल हो जाए, उसे सर्वाइवल कहते हैं। फिर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है earning adequate amount of profit. Profit बहुत ज़रूरी है सर्वाइवल के लिए, ग्रोथ के लिए। प्रॉफिट ही तो रिवॉर्ड है रिस्क लेने का। ये कब आता है, जब TR revenue ज़्यादा हो जाए कॉस्ट से।
और लास्ट क्या है? ग्रोथ। ग्रोथ का मतलब क्या है? हर एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करना चाहता है, एक्सपेंड करना चाहता है, और किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की जो ग्रोथ है वो किस चीज़ पे डिपेंड है, जो मैंने अभी बताया था, जब आपकी सेल्स बढ़ेगी, जब आप नंबर ऑफ प्रोडक्ट ज़्यादा बनाओगे, जब आप एम्प्लॉयज़ ज़्यादा रखोगे, जब आपकी ब्रांचेस ज़्यादा खुलेगी। हर एक की लाइफ के डिज़ायर यही है। ह्यूमन वांट्स अनलिमिटेड है ना। पहले तो हम ये चाहते हैं यार सर्वाइवल हो जाए, फिर हम ये चाहते हैं प्रॉफिट कमाए, फिर हम चाहते हैं ग्रोथ। ये थे बिजनेसमैन के खुद के ऑब्जेक्टिव। अब मेरा क्वेश्चन आपसे है, ये तो हो गए इकोनॉमिक, अब मैं समझा रहा हूँ सोशल। सोसाइटी क्या चाहती है बिजनेसमैन से? सोसाइटी, जिस सोसाइटी में बिजनेसमैन काम कर रहा है उसके लिए भी कुछ ऑब्जेक्टिव होते हैं, उनके भी कुछ डिज़ायर होते हैं बिजनेसमैन से। आप बस हाँ या ना बताना कि ये चाहती है या नहीं। क्या सोसाइटी जिन्हें आप गुड्स बेचोगे, जो बिजनेसमैन जिन्हें गुड्स देगा, जैसे अंबानी जी आपको गुड्स दे रहे हैं, अंबानी जी आपको जियो की सर्विस दे रहे हैं, तो आप क्या चाहते हो? आप ये चाहते हो कि आपको गुड क्वालिटी सर्विस मिले, गुड क्वालिटी प्रोडक्ट्स। क्या आप ये चाहते हो आपको गुड क्वालिटी प्रोडक्ट्स मिले एट रीजनेबल प्राइस, वो भी एट रीजनेबल प्राइस? दे तो एयरटेल भी गुड क्वालिटी प्रोडक्ट रहा था, एयरटेल की स्पीड अच्छी थी, लेकिन वो 1 GB के कितने ले रहा था? 250 रुपये। अंबानी जी ने तो 3 महीने के 399, अब तो खैर 599 हो गए। तो क्या आप यही नहीं चाहते? सोसाइटी ये चाहती है ना कि मुझे सही क्वालिटी का प्रोडक्ट मिले, अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट मिले, वो भी कम प्राइस पे। बिल्कुल ये चाहती है सोसाइटी। भैया और क्या चाहती है सोसाइटी? मैं आपसे खुद पूछता हूँ, सोसाइटी क्या चाहेगी? इको फ्रेंडली मेथड से प्रोडक्शन होनी चाहिए। इको फ्रेंडली मेथड कि हमें गुड्स प्रोड्यूस करने के लिए इको या जिससे पोल्यूशन क्रिएट हो। जी भाई धुआं ही धुआं, हर एक जगह धुआं ही धुआं। क्या लगता है? Society will always want eco friendly method, जिससे कि क्या क्रिएट ना हो, पोल्यूशन क्रिएट ना हो, साफ सुथरी हवा रहे। और क्या चाहिए सोसाइटी को? अनएम्प्लॉयमेंट बहुत है, तो सोसाइटी ये चाहेगी कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट करो। क्या जनरेट करो? Employment opportunities. और मेनली वो किसके लिए जनरेट करो, ध्यान से सुनना, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट करो बेसिकली किसके लिए? जो कहीं ना कहीं जिन्हें प्रॉब्लम है, जैसे कितने लोग हैंडीकैप होते हैं, कितने लोग देख नहीं सकते, कितने लोग जो भी जिन्हें कहीं ना कहीं फिजिकली चैलेंज्ड लोग हैं, जिन्हें कुछ प्रॉब्लम है, उनके लिए आपको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट करनी चाहिए। तो ये सारी बातें सोसाइटी में आ जाएगी कि भाई वो चाहते हैं एक तो सही क्वालिटी के गुड्स दे दो यार हमें, इको फ्रेंडली मेथड यूज़ कर दो, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट कर दो, और कुछ बेसिक अमेनिटीज़ दे दो। क्या दे दो? मैं क्या कह रहा हूँ? Basic amenities. Amenities भैया ये बेसिक अमेनिटीज़ क्या होती है? जैसे बड़े बड़े जो ये बिजनेसमैन है ना, इनके खुद के स्कूल्स होते हैं, इनके खुद के हॉस्पिटल्स होते हैं जहाँ पे ये गरीब लोगों को फ्री में सर्विसेज देते हैं। हर एक बड़ा बिजनेसमैन चैरिटी करता है बेटा। कितने बिजनेसमैन कितने बच्चों को फ्री में पढ़ा रहे हैं, 100 बच्चों को, 200 बच्चों में। कितने बिजनेसमैन ने अपने स्कूल और हॉस्पिटल्स खोले हुए हैं। तो क्योंकि भैया हम ऐसा क्यों करें, बिजनेसमैन ऐसा क्यों करें, समझना बेटा। जो बिजनेसमैन अंबानी जी, अगर आज अंबानी जी हैं तो वो किसके कारण है, सोसाइटी के कारण। अगर अंबानी जी आज अंबानी जी हैं तो वो किसके कारण है, सोसाइटी के कारण। जितना भी इनपुट है, देखो अंबानी जी का क्या काम है, रॉ मटेरियल भी सोसाइटी से लिया, आउटपुट भी सोसाइटी को बेचा और प्रॉफिट कमा लिया। बेटा ये सोसाइटी के कारण ही तो बने हैं, ये हमारे ऐसे लोगों के कारण ही तो बने हैं। तो जब आपने इतना पैसा कमा लिया तो कुछ पैसा सोसाइटी पे लगाना भी चाहिए ना उन्हें, या नहीं लगाना चाहिए? तो इसलिए सोशल ऑब्जेक्टिव आते हैं, इसे पढ़ लेते हैं और फिर लास्ट में रह जाएगा पर्सनल ऑब्जेक्टिव। तो जल्दी से रीड करते हैं सोशल ऑब्जेक्टिव। सोशल ऑब्जेक्टिव में क्या कह रहा है, first, supply of desire quality of goods and services, मतलब वही गुड क्वालिटी प्रोडक्ट दो रीजनेबल प्राइस पे, जो मैंने आपको बताया फर्स्ट पॉइंट। एक मैंने क्या बताया था, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। अनएम्प्लॉयमेंट बहुत मेजर प्रॉब्लम है, तो बिजनेसमैन को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करनी चाहिए और ये बेसिकली डेवलपिंग कंट्रीज़ की ज़्यादा प्रॉब्लम है। और मैंने बताया एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करते हुए स्पेशल कंसिडरेशन किसे देनी चाहिए, हैंडीकैप्ड लोगों को, डिसेबल्ड लोगों को। ये दोनों पॉइंट समझाए थे। और क्या समझाया था, पोल्यूशन को अवॉइड करना चाहिए। आप इको फ्रेंडली प्रोडक्शन यूज़ करो, eco friendly method. Major problem pollution and industrialisation की। वो क्या करते हैं, बड़े बड़े इंडस्ट्री अपना सारा वेस्ट रिवर्स और लेक में डाल देते हैं, जिससे वाटर पोल्यूट हो जाता है। जो स्मोक आती है, बड़ी बड़ी चिमनीज लगी होती है बड़ी बड़ी इंडस्ट्री में, उससे इन्वायरमेंट पोल्यूट होता है, जिससे पोल्यूशन बढ़ता है। तो ये मॉरल ड्यूटी है कि आप ये पोल्यूशन जनरेट ना करो, आप क्या यूज़ करो, इको फ्रेंडली मेथड। तो पोल्यूशन को अवॉइड करो। और आपको क्या देनी चाहिए, सोशल सर्विसेज, जो मैंने कहा था basic amenities. Large business houses बहुत सारे प्रोजेक्ट करते हैं कम्युनिटी के लिए, जैसे कि चैरिटेबल डिस्पेंसरीज, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स। ये बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज चलाती है। क्या भैया प्रैक्टिकली चलाती है? यस, प्रैक्टिकली हैं। जितने बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं वो ये सोशल सर्विसेज देती हैं। तो 4 पॉइंट हो गए, बस एक रह गया, avoidance of unfair trade practices. कभी भी गलत काम ना करो, जैसे कि बड़े businessman black marketing, adulteration, hoarding, overcharging करते हैं। ये पता है ना, ब्लैक मार्केटिंग, अगर कोई चीज़ 100 रुपये की बिक सकती है तो वो आपको 120 में दे रहे हैं।
वो लीगली 100 से ज़्यादा चार्ज नहीं कर सकते, ब्लैक मार्केट में ज़्यादा चार्ज कर रहे हैं। जैसे इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है, टिकट अगर 5,000 की है तो ब्लैक मार्केट में 10,000 की भी बिक सकती है, क्योंकि उसकी डिमांड इतनी ज़्यादा है। तो ब्लैक मार्केटिंग नहीं करनी चाहिए, मिलावट नहीं करनी चाहिए, तो वो सारी बातें, ठीक है। और अगर आप ऐसा काम करोगे आपकी रेपुटेशन भी जाएगी और आपको पनिशमेंट भी मिलेगी। तो ये सोसाइटी के सोशल ऑब्जेक्टिव हो गए बिजनेस के। अब लास्ट पर्सनल, आप खुद बताओ बेटा पर्सनल ऑब्जेक्टिव एक एम्प्लॉय को क्या चाहिए? अगर आप किसी कंपनी में काम करोगे, खुद सोचो, अगर आप किसी कंपनी में क्या काम करोगे, मैं किसी कंपनी में काम कर रहा हूँ, क्या डिज़ायर होंगे मेरे, क्या चाहिए मुझे कंपनी से? अभी बता दूंगा बेटा नेहा, फिलहाल पर्सनल ऑब्जेक्टिव क्या डिज़ायर होंगे मेरे बताओ। अगर मैं किसी कंपनी में काम कर रहा हूँ, मैं ये चाहूँगा गुड वर्किंग कंडीशन, एक तो यार पंखा एसी सही से चलता रहे, गुड वर्किंग कंडीशन। एक मैं क्या चाहूँगा, कॉम्पिटिटिव सैलरी, सैलरी सही हो यार, बंदे को क्या चाहिए, सही सैलरी चाहिए यार, जहाँ काम करूँ सही सैलरी मिल जाए, आसपास का एटमॉस्फेयर सही हो, थोड़ी बहुत रिकॉग्नाइजेशन मिल जाए, पीयर रिकॉग्नाइजेशन, मतलब पीयर किसे कहते हैं, एम्प्लॉयज़, जो जिसके साथ आप काम करते हो उसे पीयर कहते हैं, उनके साथ आपको रिकॉग्नाइजेशन मिले, उसे आसपास मतलब जिनके साथ काम कर रहे हो वो आपको थोड़ा बहुत रिकॉग्नाइजेशन दे दे, उसे पीयर रिकॉग्नाइजेशन कहते हैं। और सोसाइटी आपको रिकॉग्नाइजेशन दे दे, उसे सोशल रिकॉग्नाइजेशन कहते हैं। तो क्या पर्सनल ऑब्जेक्टिव है, एक बंदे को क्या चाहिए बेचारे एम्प्लॉय को, इतनी मेहनत करता है, कह रहा है यार थोड़ी सी सही सैलरी दे दो, वर्किंग कंडीशन सही दे दो। पीयर रिकॉग्नाइजेशन का मतलब जिस कंपनी में काम कर रहे हो उस कंपनी के एम्प्लॉय आपको थोड़ी सी रिकॉग्नाइजेशन मिले, मन को तसल्ली मिलती है, सोसाइटी में रिकॉग्नाइजेशन मिल जाए। ये सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है कि पर्सनल ऑब्जेक्टिव मतलब जो एम्प्लॉयज़ को चाहिए, तो क्या providing good working condition, competitive salary, peer recognition मिल जाए, जिससे कि भाई मुझे खुशी मिलती है कि मुझे रिकॉग्नाइजेशन मिल रखी है। यहाँ पे सोशल नहीं लिखा हुआ, सोशल रिकॉग्नाइजेशन भी पॉइंट आ सकता है। आपको स्पेशल बेनिफिट मिलते रहे, कंपनी वाले घर दे दे खुद का, मेडिकल फैसिलिटी दे दे, बच्चों को फ्री में एजुकेशन दे दे एम्प्लॉयज़ के, और हमें ट्रेनिंग देते रहो जिससे हमारी ग्रोथ हो जाए। बिल्कुल सिंपल हेडिंग समझो यार, आपको ह्यूमन बताता है एम्प्लॉयज़ को क्या चाहिए, जो कंपनी में एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उसको क्या चाहिए, उस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो। सोशल सोसाइटी को क्या चाहिए, ऑर्गेनाइजेशनल या इकोनॉमिक, खुद आपको बिजनेसमैन को क्या चाहिए। ठीक है बेटा, thank you so much, आज के लिए इतना ही।